ग्यान इंस्टिटूट ग्यान इंस्टिटूट के आज किस लेक्चर में आप सबका स्वागत है जैसा कि आप जानते हैं कि हर बार हम लेकर आते हैं आपके लिए कुछ खास तो आईए शुरू करते हैं आज का टॉपिक नमस्का मैं सैरेंज है एक बाग फिर से ग्यान इंस्टिटू परिवार में आपका स्वागत करता तो पिछले लेक्चर्स में हमने कम्प्यूटर में नंबर सिस्टम चालू किया था तो इस लेक्चर्स में हमें सिर्फ उसे इंटूड़क्सन दिया था आज हम नंबर सिस्टम में कनवर्जन स्टार्ट करें कनवर्जन कैसे करते हैं कहां इटू करते हैं कहां डिवाई करते हैं कहां टेल्ट क try camouflorse करते हैं यह सभी हमें सिर्फ उसे लेक्चर्स में देखें हर dc ez-dcx एक्षार्फ में कनवर्जन आते हैं किस तरीखे और पूछे लाते हैं यह सारा आजिस लेक्चर्स में हम करते तो स्टार्ट करते हैं नंबर सिस्टम कंवर्जन तो नंबर सिस्टम कंवर्जन में कितने टाइप से करेंगे वह वताय दे रहे हम पहला कंवर्जन जो होगा वह वाइनरी तो डेसिमल होगा मतला पहले नंबर को हम डेसिमल में चेंज करेंगे पहला कंवर्जन सकेंड कंवर्जन ओक्टेन तो डेसिमल थर्ड कंवर्जन हैंग्सा डेसिमल तो डेसिमल मतलब पहला जो कर्वर्जन है वो बाइनरी से डेसिमल में बदलेंगे आक्टेन से डेसिमल वे हैंग्सा डेसिमल से डेसिमल तीन नंबर को हम डेसिमल में चेंज करेंगे चौथा जो कर्वर्जन होगा उसमें हम क्या करेंगे डेसिमल से बाइनरी में चेंज करेंगे पाच्वा जो कर्वर्जन होगा उसमें हम क्या करेंगे डेसिमल से अक्टेल में चेंज करेंगे और छटवा जो कर्वर्जन होगा उसमें हम क्या करेंगे decimal से hexadecimal में change करें ये 6 conversion हो गए हैं इसके बाद 7 वर conversion है साथवा conversion उसमें decimal words का use नहीं होगा उसमें हम कैसे conversion करेंगे binary से आपका binary से octel में आठवा conversion octel से binary में नौवा conversion आपका binary से binary से hexadecimal और दसवा conversion है hexadecimal से वाइनरी ये 10 conversion के question answer आपको dca, pg, dca, cp, ct और अगर कॉंपटी के वैक्साम्स पूछे गाते हैं ये 10 ही conversion हैं और इन conversion को कैसे solve करना हैं वो हम आपको बताएंगे तो ज्यार लगना इसमें हम त्रिक से बता रहे हैं हैं इसमें पीपर में आपको confusion नहीं होगा कि कहां into करेंट, कहां जबाइट जा रहें और कहां devil का यूज करें तो हमने इन ग्रुप बना दिया है आपको पहला ग्रुप तीन नंबर तक देखें आप सभी नंबर को decimal में चीज करते हैं दूसरा ग्रुप decimal से बदल और तीसरा ग्रुप जो है आपका उसमें decimal बाट यूज नहीं हो रहा है आपका इसमें decimal तो लगा है आपका हूँ तीसरी कैटेग्री तो स्टार्ट करते हैं अगर किसी भी चीज को हम decimal में बदलते हैं तो इंटू करते हैं इंटू करते हैं किसी भी चीज को decimal में बदलते हैं जान रखना है सभी को इसके बाद किसी भी चीज को decimal से बदलते हैं तो divide करते हैं और जिसमें decimal word का use नहीं होता है वहाँ ना into करते हैं ना divide करते हैं सिर्फ और सिर्फ पीमिल का use करते हैं ठीक है जानत ना किसी भी चीछ को decimal में बदलेंगे तो into करेंगे गुरा करेंगे और decimal से बदलेंगे तो डिवाइट करेंगे मतलब भाग देंगे और डैसिबल पर का यूस ही नहीं हो रहा है तो तेहसा अब कॉस्टन आता साओ किसका इंटू करना है किसका डिवाइट करना तो डिपेंड करता है कॉस्टन और मैं आपको यह की करके समझा रहा हूँ तो पहला topic start करते हैं आपका पहला conversion जो है उसमें पहला conversion जो है वो है binary से decimal में हम कैसे बदलते हम पहला conversion binary से हम decimal में कैसे change करेंगे तो question कैसे आता है exam ऐसे पूछ लेए एक number ने दिया आपका 101, base 2, question mark, base 10 अब आपका ही question आगे असर पता कैसे चलेगा किसका किस में conversion तो आपने पहले lecture में भूला था आप से कि घात याद रखना, अगर घात याद है तो बिलकुल easy हो जाए गए तो यहाँ पर लिखो आपको देख सकते घात 2 लगी है यहाँ घात 2 लगी है मतलब binary यहाँ पर घात 10 लगी है मतलब कितना decimal मतलब binary को decimal में बदलना है और एक चीज़ और अगर यहाँ पर घात नहीं दी गई है तो आप देख सकते जो नमबर इनूस हो रहे हैं उसमें 01 है और 01 वाला नमबर सिस्टम कौन सा होता है बाइनरी नमबर सिस्टम बाइचल पीपर वर मिस्टेक हो गए नहीं दखा पाए वो बुगार दो और उन्होंने 101 दे दिया तो आप क्या आता रहेंगे आपको तो सीधा याद रखना है 101 दिया है मतलब 01 दिया है यहाँ तो बदलने के लिए जहां दरना अगर दसमलब चिन का प्रियोग नहीं हो रहा है तो उसको राइट हैं साइट से स्टार्ट करते हैं और दो की घाथ चीरों से गुना करते हैं दो कैसे करेंगे राइट हैं साइट यहां पे निको बन है राइट हैं मतलब इस साइट से चालू करना है तो one into किसका into करना है two तो start करेंगे two की बाबा zero plus आगे की side बढ़ना है फिर क्या दिया zero into two की बाबा one plus फिर क्या दिया one into two की बाबा two मतलब यहाँ पे right से left में जाना है और two की घाल को बढ़ाते जाना है या पे दिको दो की घाल जीरो फिर मैंने क्या किया है दो की घाल फिर क्या किया दो की घाल दो अब बस कुछ नहीं है calculation करना है mathematics आती होगी आप लोगो घाल को solve करना है two की घाल दो मतलब दो गुड़े दो तो दो गुड़े दो कितना हो जाएगा चार दो दो नीचा किसी री संक्या में अगर हम जीरो का बड़ा करते हैं तो अंसर क्या आ जाता है जीरो प्लस यहां पर एक कैसे आपको मैतमेटिक्स में सिखाया गया होगा किसी की भी घार जीरो हो जाती है किसी की घार जीरो होती है उसका मान एक होता है तो एक का एक में बड़ा किया एक का एक में गोड़ा करेंगे तो एक आ जाएगा तो यहां पर चार एकम चार और एक में जीड़ों तो एक चार और एक कित्ता हो गया पांच आन्ज़गा पांच इस तरीके से आप कर सकते हैं बिल्कुल सिंपल है तो बिल्कुल भी नहीं है आप तो बस समझ लें अच्छे से दो से दस में बदलना है पहले यह याद रटना ह है ऐसे 2 से 10 में हम बदलेंगे तो बढ़ा करेंगे किसका दो है जिससे बदल लब उसका ही घण करेंगे एक गुड़े दो की गार जीरो प्लस जीरो गड़े दो की गार एक प्लस एक गुड़े दो की गार दो की गार दो मतलब इत्ता हो गया चार जीरो के दो की गार जीरो मतलब एक एक में गुड़ा की ऐए चार एक हम चार और एक पांच गार किति आप दस तो यह आपका एक सवार हो जोटा है कि बाइनरी से डैसीन में कैसे बदलेंगे एक और सवाल हम समझाए दे रहें इससे आपको confusion create ना हो और एक दो question हम आपको homework में भी दे देंगे इससे आप binary से decimal में कैसे बदलेंगे तो second question जो है वो यह रहा second question थोड़ा सा बड़ा ले लेते हैं one one zero one one ways to or change करना है आपको 10 यह दिया है question question विकल में ऐसे दिया रहे और इसके नीचे चार और उसका राइट आंसर क्या हो और डीसी एपीजी डीसी में कैसे बूशते हैं ऐसे इच्छे आप आज question दे लेते हैं तो आप कैसे solve करेंगे तो start करते हैं हमने आपको बता रहा है right hand side से right hand side से start करेंगे तो right hand side पर क्या लिखा है one तो one में किसका multiply करना है two two की power zero plus फिर क्या लिखा है one into two की पावर one plus फिर क्या लिखा है zero into two की पावर two फिर वान बान इंटू टू की पावर three plus फिर कितना लिखा one into two की पावर four लब जितने आंगी नंबर हैं उन गाता को बढ़ाते जाए और आपका question solve हो जाए अब इसके आपने क्या करना calculation जोगी आप लोगो बहुत अच्छे से आती है क्योंकि आप ग्यार इंसिट्यूट को जॉइंट की है और यहां पर mathematics से तो अब ध्यान से आपको क्या कहते हैं मिस्टेक नहीं करनी है तो calculation में solve कैसे गरेंगे 2 की पावब फोड़ा मतलब कि इतने बाद करना है तो बोड़ें दो बोड़ें दो मतलब चार बात दो को लिए दो लेगना है दो दूनी चार दूनी आठ आठ दूनी सोला भिलाल टो के गाहिए tago 10 का मतलब पिंता हों सोला दोगीcken PatAL day 2 पर दो मतलब पिंता हों थे Aran 5phabet गाहिए जीए लो तुल इे चार जीए थे गोड़े है时 रूख 1 दीर और मलत affairs दो और meeting आपको बताया gumaire किसी ये गाहिए उसतेमाहां और एक गोड़े एक मतलब एक अब आप इनको जो दो 16 और 8 16 और 8 हो गया आपके 24 16, 24 और 26 और यह कितना हो गया सब्ता ही तो यह सब्ता ही जो फिर आपको अगर डीसे पीजी डीसे के पेपर दे रहे हैं तो आपको पोस्टर लगा के उसकी घार्वी इतना अनिवार तो इस इस वार्षिन का आणसर कितना हो गया 27 27 ठीक है इस तरीके से आपको वस्टर सॉल करना है बच्चे कही वार मिस्टिक कहा कर प्याते हैं यहां पर दोगी गाती सार्वी गाती मतलब 6 तो भैया ध्यान लगना दोगी घार्थी मतलब यह सब्सक्राइब नहीं दो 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 द को दो करना है यह फिस्टम बता रहा हैं है वह ंरी से कैसी बल्वें बता रहे हैं और जो क्वेस्ट्र सॉल्व करते हैं करियोग नहीं हो रहा है बिना दोसमलब बाले कोस्टि Congress olacakуск बटेखिए व्हुं तो देखते हैं तीसरा क्वाश्चन हमें देखना है और इसके बाद ये कर देंगे इसके दो चाहब क्वाश्चन के लिए हम आपको घर के लिए देखे तो तीसरा क्वाश्चन एक क्वाश्चन लिए हमने 110.11 बीस 2 और इसको चीज़ करना है बीस 10 तो अब आप देख सकते हैं इस क्वाश्चन में दसमलब चिन्ने का प्रियोग किया गया है देख सकते हैं तो दसमलब चिन लिए तोड़ा सा नया लोचिक आ गया है सब अब दसमलब चिन आ गया प्रोब्लम होने लगी क्योंकि दसमलब को देखके स्टुडेंट डवड़ा जाते हैं मैं तो चाहरीजिंग हो चाहरी कम्प्यूटर हो दसमलब आया ख़तरनाची है तो कैसे सब्सक् दूर्शा इसता यह कैसे करेंगे तो जीरो π क्या रहेखते है। अब ढप्रोफ के साइट को लेफ्ट लेफ्ट हैं वी डुल्स लेफ्ट रैंद साइट पीचे से नहीं करना लेक्ट हैंड साइट से ही स्टार्ट करना है उससा कैसी चालती जहां रखना आंगे से स्टार्ट करना है वह दोगी होगी उसको ड़ातमत चेन्गर लेके चलिए जैसे एक 1 दिखा है तो 1 इंटू 2 की पावर्ट पावर माइनस 1 मतलब रसमलब के बाद वाले अंके जो दिये है उसमें दो का बुड़ा तो कला लेकिन घात जो होगी पूर्णात मख में आएगी तो 1 इंटू 2 की पावर माइनस 1 प्लस 1 इंटू 2 की पावर माइनस 2 तो स्वाल करते हैं आगे 2 की पावर 2 मतलब कितना हो जाएगा 4 2 की पावर 1 मतलब कितना हो जाएगा 2 यह दो 2 की पावर 0 मतलब कितना होगा 1 होगा 2 की पावर 0 मतलब 8 होगा तो दोगी खाव 0 का मतलब पिछले question नों बता चुके अब आपको याद करना है जीरो मतलब एक कोड़ा जीरो में करेंगे तो जीरो आ जाए अब ध्यान रखना माइनस घाग आ चुकी है बच्छों का गन्फीजन यहीं से गिरिए तो ध्यान रखना जब भी माइनस आए तो घाग को नीचे ले जाओ एक गोड़ दोगी कात माइनस एक तो इसको क्या गादे निक सकते नीचे जाएगी तो या कार फीक नीचे जाएगी तो एक बाटे दो की गात दो अब इसको हल कर लो 4 और 2 कित्ते होगा 6고 प्लस एक बाटे दो मतलब आप लोग को बता होगा 2 खबाग 1 में दोगे तो 2 खबाग 1 में दोगे 1.2 मतलब इत्ता होता 0.65 1.2 की गाते 2 मतलब 1 को 4 ठीक है अब इसको 6 च्छे प्लस जीरो सब्लाग पाच प्लस एक बटे चार का मतलब आप लोग जानते ही होगे जीरो सब्लाग दो पाच चार का बाग एक में दे दो चार का बाग जैसे ही एक में देंगे तो आप लोग दे के जानते होगे हुआ है हुआ है पचा कितना जीरो बड़ा दिया चार मंचे बीज कटगिया आंतर किता है, 0,25, जी दो दो पाद, जी दो दो पाद, छे प्लस, 0,25 प्लस, 0,25 अब इन सब को जोड़ो, तो आंतर आ जाएगा, 6,0,25, जोड़ो पी, तो 6,0,25, जोड़ो पी, तो 6,0,75, साथ पाच और हाथ कितनी लग जाएगी बस तो इस तरीके से हम questions को solve कर सकते हैं एक बार और रपी जल्दी से starting करना है यहां से तो क्या होगा जीरो गोड़ेद दोगीघाद जीरो एक गोड़ेद दोगीघाद एक गोड़ेद दोगीघाद दो प्लस एक गोड़ेद दोगीघाद माइनस एक यहां अगना दसामलब के इस साइड LHS से स्टार्ट करना है आपको तो एक गोड़े 2 गीगाद माइनस एक एक गोड़े 2 गीगाद माइनस दो अब 2 गीगाद 2 मतलब कित्ता चार 2 एक अब 2 0 इदार यार लगना बच्चे गर्फ्यूज होते हैं तो एक बटे कित्ता हो गया 2 एक बटे 2 कीगाद माइनस दो मतलब कित्ता हो गया एक बटे माइनस दो को नीचे लेगा तिरी एक बटे 2 कीगाद 2 चार और दो छे एक बटे 2 का मतलब 0 गाद 5 एक बटे 2 कीगाद 2 मतलब कित्ता हो गया एक बटे 4 छे प्लस 0 गाद 5 एक बड़े चाहता बतलब 0.25, 0.25, 0.25 बॉर्णों को जोड़ दिया, 0.75, 6 में 0.75 जोड़ दिया, तो 6.75 बाद 10 लगा दिया, तो इसका आंसर, इस बाइनरी नंबर सिस्टम का आंसर आंसर आंगया, 10, तो इस परकार हमने बाइनरी से डैसिमल में पहला नंबर सिस्टम कर व किया है, अब इसके हम दो-चार क्वेस्टन पूर्ट पे लिख रहे हैं, इन क्वेस्टन को आप घर फे सॉलब करें, और इनके आंसर आप कमेंट वॉक्स में लिखें, तो क्वेस्टन है, आप नोट कर लीजिए, वीडियों को फोर्स करके, नोट जरू करिए, और सक्सेस, सक्सेस होना है, तो एजुकेशन करना पड़ेगा, और एजुकेशन करने के लिए बद्पिस को करनी ही पड़ेगा, तो देखें, हॉमबग आपका है, क्वेस्टन नोट जरू करिए, तो पहला क्वेस्टन, आपका बोर्ट पे है, 1101.101, वेस्टू, इसको आपको जिन करना है, 10 में, सक्षण, 111.1, वेस्टू, और इसको जेड करना है, आपको 10 में, और एक और बास, 159, क्वेस्टन को सॉल्द करना है, 11.11, वास्टू, इस परकार यह तीन कौश्चन आपको सौल्द करना है, और अगर यह तीन क्वेस्टन आपके सही आते हैं, तो आप लाइफ में कभी भी बाइनरी से डैसिमल में बदलना नहीं भूल पाईए मैंने बच्वर में सीखा था आज तक याद है क्यों क्यों कि इसकी ट्रिक भी इस काम कर रहा हूँ तो ज्यान दखना डैसिमल में किसी गोवी बदलो इंटू करना है और दसमलब के इस साइड आपका जब दसमलब के इस साइड करो तो घात दनात्मक पड़ेंगी और दसमलब के इस साइड करो तो घात रडात्मक पड़ेंगी तो ज्यान दखना है solve करना है तो आज के लिए इतना ही अब इसके बार अगले lecture में हम जल्दी आपको बिलेंगे और उस lectures में October से decimal और hexadecimal से decimal करेंगे धन्यबार तो दोस्तों ये था आज का टॉपिक आज के लिए बस इतना ही आपके लिए हम फिर हासिर होंगे लेकर कुछ खास जानकारी हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लेटेस्ट अबडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंट बॉक्स में दीजे अपना फेड़ बैक अब देहा में अजासत नमशकार